राजस्थान के मौसम में बड़े बदलाव की दस तक क्या आप जानना चाहते हैं कि प्रिमानसून कब और कहा मचाएगा धूम? अंधी और बारिश का कहर किस तरह से आपके इलाके को प्रभावित करेगा? अगर हाँ, तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें क्योंकि हम आपको देने जा रहे हैं प्रिमानसून का पूरा अपडेट और इसके साथ आने वाले मौसम के रोमांचक बदलाव इन दिनों राजस्थान के मौसम में बदलाव का दौर जारी है पश्चिमी विक्षोब के असर से भयंकर गर्मी और लू से राहत मिली है और अब मौसम विभाग की भविश्यवानी के अनुसार प्रिमानसून ने दस्तक देने की तयारी कर ली है मौसम विभाग ने प्रदेश में अगले चार दिनों तक आंधी और बारिश का अलर्ट जारी किया है जैपुर मौसम केंद्र के अनुसार प्रिमानसून के चलते कोटा और उदेपुर संभाग के छेह जिलों उदेपुर, प्रतापगड, चित्तोडगड, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और जालावाड में 12 जून तक लगातार आंधी और बारिश की संभावना है पिछले दो दिन से सक्रिय पश्चिमी विक्षोब के चलते गंगानगर, बीकानेर, फलोदी, कोटा, सीकर, जैसलमेर और चूरू जैसे शहरों में तापमान में 2-3 डिग्री तक गिरावट दर्ज की गई है पिछले 24 घंटे में जैसलमेर, बाड मेर, चित्तोरगर और उदेपुर सहित कई शहरों में बारिश और ओले गिरे उदेपुर के पास सराडा में 22 मिमी, सलूंबर में 6 मिमी, गोगुंदा में 13 मिमी, बढगांब में 10 मिमी, देलवाडा राजसमंद में 10 मिमी, रेलमगरा में 16 मिमी, आमट में 11 मिमी, बाड मेर में 6 मिमी, पाली के देसूरी में 13 मिमी और रानी में 9 मिमी बारिश दर्ज की ग वहीं केरल में मानसून के 25 दिन बाद राजस्थान में मानसून का प्रवेश होता है मौसम विभाग ने जून के आखरी सब्ता में मानसून के प्रवेश की संभावना जताई है इस प्रीमान्सूण के दोरान आंधी और बारिश से बचने के लिए घर के अंदर रहे और सुरक्षित स्थान पर रहे अपने वाहन और अन्यसंपत्ती को सुरक्षित जगह पर रखे तो दोस्तों, ये थी राजस्तान के प्रिमानसूम और आने वाले मौसम की पूरी जानकारी। लोकल 18 के लिए जैपुर ग्रामीन से काजल मनोहर की रिपोर्ट।